अगर आप सच पूछें तो लोग तो यही चाहते हैं कि ऐसा ना हो नट्टू काका का दिहान थो चुका है क्योंकि उनको कैंसर था और उनको लोग बहुत याद कर रही है जी हाँ, उनकी जो एक्टिंग थी जिस तरीके से नट्टू काका गरा एलेक्ट्रोनिक्स में काम करते थे अपना कैरेक्टर जो था उनका उसको इतने अच्छे से वो निभाते थे वो चीजें आज भी लोगों के दिलू से निकली नहीं है और आज भी लोग नट्टू काका को ही सब चाहते हैं और लोग नहीं चाहते हैं कि उनका रिप्लेस्मेंट कोई भी और ले और इसलिए जो नया कैरेक्टर आने वाला है उसके बारे में भी बहुत जादा डिटेल्स तो नहीं आई हैं लेकिन लोग नहीं चाहा रहे हैं कि ऐसा हो क्योंकि लोग अपने नट्टू काका की जगह किसी और को लेते हुई नहीं देखना जाते हैं आपकी क्या राए है इस पारे में हमें कमेंट करके बताएं और एंटर्टेंडिन दुनिया की हर ख़बर को पाने के लिए बने रहे हमारी चानल के साथ